हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel पर। दोस्तों, इस वीडियो में CGTET के बारे में अपडेट देखने वाले हैं। जैसे कि आप सबको पता होगा, ये जो है CGTET का रिजल्ट जब से आया है काफ़ी विवाद की स्थिति बन गई है और मॉडल आंसर जब से इसका जारी हुआ है तभी से विवाद शुरू हो गया था। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक लेटेस्ट खबर आई है कि कुछ कि कुछ अभ्यर्थियों ने एकत्रित होकर फिर से ज्ञापन सौंपा है। व्यापम ने, उनका कहना है कि व्यापम ने नौ प्रश्नों को विलोपित किया है, जिसके वजह से काफ़ी दिक्कतें हो रही है अभ्यर्थियों को। और यहाँ पर उनके द्वारा मिलकर के रायपुर में परीक्षा नियंत्रक को, व्यापम में जाकर के परीक्षा नियंत्रक को आवेदन दिया गया है। इसके बारे में पूरा डिटेल इस वीडियो में देखने वाले हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के latest update आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी सेट कर दीजिएगा, ताकि जब भी आगे वीडियोज़ अपलोड की जाए तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन चला जाए। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, पेपर में छपी खबर के अनुसार यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टेट परीक्षा, CGTET की परीक्षा के बारे में बात की जा रही है कि नौ प्रश्न विलोपित, इसलिए बोनस अंक देने की मांग यहाँ पर की जा रही है। जिले के परीक्षार्थियों ने रायपुर पहुंचकर ज्ञापन सौंपा है। ये जो है बालोद जिला का खबर है और बालोद जिले के अभ्यर्थियों ने, वहाँ के जो परीक्षार्थी हैं उन्होंने मिलकर रायपुर पहुंचकर जो है ज्ञापन सौंपा है। पूरी खबर देखते रहिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिले जिले सहित प्रदेश भर में 18 सितंबर को टेट की परीक्षा हुई थी, CGTET शिक्षक पात्रता परीक्षा हुई थी, जिसका परिणाम जारी होने के बाद जो है परीक्षार्थियों ने छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल रायपुर के परीक्षा नियंत्रक को आवेदन सौंपकर बोनस अंक देने की मांग की है। ठीक है, तो यहाँ पर परीक्षा नियंत्रक को जो है व्यापम व्यावसायिक परीक्षा मंडल में पहुंचकर वहाँ के परीक्षा नियंत्रक को आवेदन सौंपा है और बोनस अंक देने की मांग की है। उनका कहना है कि cgTET cgTET के जारी परीक्षा परिणाम में दशमलव पॉइंट के अंक को पूर्ण मानकर जो है उत्तीर्ण बोनस अंक दिया जाए। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं उत्तीर्ण किया जाए, ये कहा है कि जो पॉइंट वाले दशमलव वाले अंक हैं, जो मैंने पहले आप लोगों को अपडेट दिया था कि जो डी एड बी एड संघ के द्वारा भी इस तरह का एक ज्ञापन जो है मुख्यमंत्री जी को सौंपने की तैयारी है, जिसमें चौहत्तर दशमलव समथिंग जो भी पॉइंट के अंक हैं और 89 पॉइंट जो भी पॉइंट के अंक हैं, ऐसे अभ्यर्थियों को जो है पचहत्तर और यहाँ पर नब्बे अंक मान करके उनको पास किया जाए, ऐसा कहना है। और ये इस वजह से कहना है कि बहुत सारे जो प्रश्न हैं उनको विलोपित किया गया है और कुछ प्रश्नों के उत्तर तथाकथित तौर पर जो है गलत लिया गया है व्यापम के द्वारा, इस वजह से बोनस अंक देने की मांग की जा रही है। ठीक है, तो यहाँ पर यही चीज़ यहाँ पर बताया गया है कि ऐसा नहीं होने की वजह से कई परीक्षार्थी जो है अनुत्तीर्ण हो गए हैं। और यहाँ पर देवेंद्र कुमार के द्वारा बताया गया कि टीटी परीक्षा में कुल नौ प्रश्न विलोपित होने से परीक्षार्थियों के साथ अन्याय हुआ है और विलोपित प्रश्न देकर पॉइंट में ही अंक रख दिए गए हैं। अगर ये जो है, अगर प्रश्न गलत या विलोपित नहीं होते तो वो परीक्षार्थियों के द्वारा हल किया जाता और ऐसे में परिणाम जो है कुछ और ही हो सकता था।
ठीक है, परिणाम जो है सकारात्मक हो सकता था। जिले में 50 से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने आवेदन सौंपकर छात्र हित में निर्णय लेने की मांग की है। तो 50 से ज़्यादा अभ्यर्थियों ने वहाँ पर उपस्थित होकर जो है वहाँ पर ज्ञापन सौंपा है परीक्षा नियंत्रक को। और व्यापम के कई प्रश्न के दो उत्तर निकल रहा है, या तो अंतिम उत्तर गलत लिया गया है या दावा आपत्ति करने के बाद भी निराकरण नहीं किया गया है, ये बताया जा रहा है, जिसके कारण पात्र पात्रता अंक पाने में दिक्कत आ रही है। विलोपित प्रश्न के कारण कई परीक्षार्थी जो है ओबीसी में यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस तरह से पॉइंट के अंकों से वो चूक रहे हैं, तो उनको जो है बोनस अंक देकर पास करने की वहाँ पर मांग की गई है। पात्रता के लिए कुछ ही पॉइंट से चूक रहे हैं। यह भी बताया गया है कि अगर व्यापम परीक्षार्थियों को कुछ पॉइंट बोनस देता है तो पात्रता की श्रेणी में वो आ जाएंगे। ठीक है, तो ये अभी आपको अपडेट देना जरूरी है कि ई सर्टिफिकेट अभी जारी नहीं किया गया है, लेकिन बहुत ही जल्द इसके लिए ई सर्टिफिकेट भी आप लोगों का जारी होने की पूरी संभावना है। बहुत ही जल्द आप लोगों को ई सर्टिफिकेट ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आगे इसके अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो भी इसकी जो भी सकारात्मक या नकारात्मक जो भी इसका परिणाम होता है वो अपडेट आप लोगों को दिया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज का ये वीडियो अगर पसंद आया होगा तो लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।